हेलो गाइस मैं हुश्य वाली ठाकुर तो आज की जो वीडियो बहुत ही अच्छी होने वाली है तो वीडियो का एंट तक जरूर देखे और गाइस मैं आपको एक चीज दिखाती हूं अंकल जी आप तहां तक पड़े हो बीये तक बीये करें आपने तो आप देख सकतो रिक् करते हैं तो तब तो आपको यह जौब कर सकते हैं आप यह रिक्षा क्यों चला रहे हैं नहीं मिला तो घर चलाने के लिए यह काम करना काम नहीं मिल आपको उस वक्त भी आपको काम नहीं मिला मजबूरी आपकी रिक्षा चलाना मतलब पढ़े लिखें आप भी तो आपने यह भी बारवी पास हैं, इन्होंने भी पढ़ाई करी हैं और यह भी रिक्षा चला रहे हैं तो seriously ya, hats off to such guys जो मतलब यह हर काम करने के लिए तयार हो जाते हैं, वो भी अपनी फैमिली के लिए, अपने परिवार के लिए कर रहे हैं तो देख सकते हैं आपकी परिवार के लिए क्या करना पड़ता है Hello Uncle जी, मुझे पूछने था कि आप कितने पड़े लिखे हैं LA DA थव यह कर से हैं, नजे था कर सकते हैं के जी सब देख सकते हैं कि यह भी यह पढ़े लिखे हैं वी यह करने के बाद भी मतलब रिख्षा चला रहे हैं तो एक तरह से ही है कि कोई भी काम चोटा बढ़ानी होता है तो हमें सब कि रिजग करनी चीए तो मैं चाहती हूँ कि आप लोग भी रिस्टक्ट करें रिक्षे वाले की तो और भी चरो पूछते हैं कि और कौन-कौन है जो रिक्षे वाले पढ़े लिखे हैं अब भाईया कुछ पोछना था आप से अब कितना पढ़ा लिखे हैं आप मजबूरी में पैसा नहीं थे मजबूरी में तो गाइस देखा आपने मतलब आप मुझे लग भी रहा था थोड़ा जेंटलमें लग रहे थी तो यह काफी पढ़े लिखे भी हैं और उसके बाद मीने मजबूरन लिक्षा चलाना पड़ रहा हैं तो यह हालात है हमारे देश क प्रवेत आप देख सकते हैं और अवैसे यह निया और में चाहका कोई भी लोग कोई पसे पड़ा पूछना था आप कहां तक पढ़े हैं? बार्वी से कौन सी साइड? कॉमर्स गाइस देखा आपने बार्वी पढ़े हैं 12 करीरोंने कॉमर्स साइड से और फिर भी रिक्षा चला रहे हैं तो क्या ही हो गया हमारे देश को बार्वी पढ़े हैं बार्वी पढ़े हैं